अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल @786kitchen पर। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ गाजर की हलवे की रेसिपी। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि कैसी बनी है हलवा। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच घी डाल दिया है। घी अच्छे से मेल्ट हो गया तो मैंने 1 केजी गाजर को अच्छे से घिस लिया है धोकर छीलकर, और उसको अच्छे तरीके से डालकर मीडियम फ्लेम पर लगभग मैंने 7 से 8 मिनट तक अच्छे तरीके से भून लिया है। जितना ही अच्छा भुनाएगा गाजर उतना ही इसका टेस्ट अच्छा रहेगा। और घी के जगह आप ऑयल भी यूज कर सकते हैं, लेकिन गाजर का हलवा घी में बनाएंगे तो उसका टेस्ट अलग ही आता है फ्रेंड्स। तो मैंने यहाँ पर भून लिया है और मलाईदार दूध मेरे पास था तो मैंने करीब 750 ग्राम लिया है। आप 1 केजी भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने 750 ग्राम लिया है क्योंकि मेरे पास मलाईदार गाढ़ा दूध था इसीलिए। अब हम गाजर और दूध को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे चारों तरफ से चला चला कर। और एक चम्मच यहाँ पर भी घी मैंने डाला है, बड़ा चम्मच 2 इलायची को तोड़कर डाल दिया है और ढक देंगे। मीडियम फ्लेम पर 5 से 6 मिनट तक कुक कर लेंगे। मैंने यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर 5 से 6 मिनट तक कुक कर लिया है फ्रेंड्स। और ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे से गाजर का हलवा कुक हो गया है। देखने में ही इसका लुक चेंज हो गया है। तो अब हम यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। मैं 50 ग्राम काजू डाल रही हूँ, सिर्फ काजू मुझे पसंद है गाजर के हलवे में। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद है आप वो यहाँ पर डाल सकते हैं। साथ ही साथ में हम यहाँ पर शुगर भी डालेंगे। चीनी मैं 200 ग्राम डाल रही हूँ। आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप 250 ग्राम ले सकते हैं। और चीनी को डालकर अच्छे तरीके से मिला लेंगे और इसको 4 से 5 मिनट तक फिर से कुक करेंगे। तो यहाँ पर ढक देंगे और 4 से 5 मिनट कुक कर लेंगे। चीनी को डालकर मैंने 4 से 5 मिनट तक कुक कर लिया है फ्रेंड्स। अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे। मुझे थोड़ा-थोड़ा हल्का-हल्का पानी सा दिख रहा है तो मैं इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से भून ली हूँ और फ्लेम को ऑफ कर दी हूँ। अच्छे से भूनिएगा तो इसका टेस्ट और मज़े का आता है। अब यहाँ पर मैंने एक सर्विंग बाउल ले लिया है, इसमें गाजर के हलवे को सर्व कर दूँगी। बहुत ही इजी रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सिर्फ दूध में ये हलवा बना है, लेकिन बिल्कुल भी नहीं लगता कि इसमें मावा डाला हुआ है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।